Sunny Deol की ब्लॉकबस्टर film गदर का सीक्वल जल्द ही Cinema घरों में आने वाला है। film की रिलीज से पहले ही इसे लेकर विवाद शुरू हो गया है। हाल ही में film के एक सीन पर शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने ऐतराज जताया। SGPC ने film के एक्टर और डायरेक्टर के खिलाफ भी कार्रवाई की मांग की है। इसी को लेकर अब डायरेक्टर अनिल शर्मा ने अपनी सफाई पेश की है। अनिल शर्मा ने ट्विटर पर एक स्टेटमेंट पोस्ट किया है, जिसमें उन्होंने बताया कि वो किसी भी धार्मिक भावना को ठेस नहीं पहुंचाना चाहते। कैप्शन में उन्होंने लिखा, Gadar 2 की चंडीगढ़ गुरुद्वारा साहिब में हुई शूट को लेकर कुछ गलतफहमी कुछ मित्रों के मन में हुई, उसे लेकर मेरा स्पष्टीकरण है। सब धर्म समभाव, सब धर्म सद्भाव, यही शिक्षा पाई है मैंने और यही हमारे Gadar 2 के यूनिट का मंत्र है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा सीन गुरुद्वारा के बाहरी हिस्से में फिल्माया गया है। मैं और मेरी पूरी यूनिट सबकी धार्मिक भावनाओं का सम्मान करते हैं। हमारा कोई मकसद नहीं किसी को ठेस पहुंचाने का, लेकिन अगर ऐसा हुआ है तो मैं उन लोगों की माफी मांगता हूं जो भी आहत हुए हैं। बता दें कि इस सीन में Sunny Deol और एक्ट्रेस अमीषा पटेल एक दूसरे की बाहों में बाहें डालते हुए नजर आ रहे हैं। सोशल मीडिया पर ये क्लिप काफी वायरल हो रही है, जिसमें पीछे खड़े हुए लोग भी उन्हें चीयर करते दिखाई दे रहे हैं। दोनों ने ऐसे पोज दिए हैं जो भी गुरुद्वारा में किसी भी हाल में नहीं होना चाहिए।